नमस्कार, मैं हूँ श्रीमती वंदना, सहायक आचार्य Hindi, Government Girls College Rajgarh Churu द्वारा चलाई जा रही ऑनलाइन क्लासेस में सभी छात्राओं का स्वागत करती हूँ। छात्राओं, अपन पढ़ रहे थे बीए पार्ट सेकंड ईयर का सेकंड पेपर। दस एकांकी में से हम देख रहे थे तांबे के कीड़े एकांकी। तांबे के कीड़े एकांकी के रचनाकार लेखक हैं भुवनेश्वर प्रसाद। भुवनेश्वर प्रसाद का यह एक नया प्रयोग रहा एकांकी में। यह एक प्रकार से एबस्ट एकांकी नाटक है, जिसमें कथानक का कोई की कोई तारतम्यता या सुसंबद्धता नहीं है, न ही एक प्रकार से इसमें कोई एकरूपता रही है। तो इसका हमने बहुत कुछ अंश देख लिया था पिछले वीडियोस में। आज की वीडियो में हम इसका बचा हुआ भाग पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं तांबे के कीड़े एकांकी का आज का आगे का भाग। मशरूफ पति, मैंने कुछ देखा है ज़रूर, लेकिन इस वक्त मालूम होता है मैंने देखा नहीं, सिर्फ सुना है। अनाउंसर स्क्रीन से सटे हुए स्टूल पर बैठ जाती है। मैंने सुना है कि इन बादलों से कोई मिल निकल कर मुझसे बातें करने लगा है। तपी हुई बेलाग बातें, जैसे कोई मन ही मन घुटने वाला आदमी पहली बार शराब पीकर करता है। एक परेशान रमणी, तब तूने क्या किया? मशरूफ पति, मैंने मैंने कुछ नहीं किया, मैंने थोड़ी सी शराब और पी ली और निर्मला के घर गया, ऐसे ही जरा दिल बहलाने के लिए। एक परेशान रमणी, किसका, अपना या निर्मला का? तुमने फिर शराब पी? तुम में कोई कैरेक्टर नहीं, तुम आदमी से खींचे जाने वाले रिक्शे पर भी बैठ सकते हो, तुम तो लड़खड़ा रहे हो। रिक्शे की घंटी, अनाउंसर हाथ का झुंझुना काली स्क्रीन से टिकाकर ऑडिटोरियम में बैठ जाती है। रिक्शे वाले, जल्दी से चलो, साहब की तबीयत ठीक नहीं। रिक्शा वाला घंटी बजाते हुए जैसे अभी जगह है। मशरूम पति, वहाँ दूर उन्हीं बादलों में। रिक्शा वाला, आहा, तुम भी वैसी ही बातें करती हो। अभी तो थके हुए अफसर ने उससे कहा कि यह अंधा कुआँ नहीं है, यह रिक्शा है, मेरे रिक्शे में शीशे हैं। पागल आया ने मेरा एक शीशा तोड़ डाला। नहीं नहीं। परेशान रमणी, किसने, किससे कहा तुमने कि यहाँ कुआँ है? रिक्शा वाला घंटी बजाते, किसी से नहीं, मैं जरा कुछ सोचता हुआ सा थक गया था और सर्दी में कुछ सुन सा हो गया था। अभी मैंने देख ऐसा देखा, एक अफसर मेरे पास आया, वह थका हुआ था, बेहद थका हुआ। कुछ सोचकर वह भी शायद बेहोश हो गया था। एक परेशान रमणी, अच्छा आगे देखो। रिक्शे की घंटी बजती है। परेशान रमणी, तुम निर्मला के घर गए थे? निर्मला ने मेरे बारे में कुछ कहा था, मुझे पूछा।
मशरूफ़ पति, स्वप्निल, निर्मला ने कहा, निर्मला ने कुछ नहीं कहा। निर्मला ही तो बादलों में चली गई थी। तुमने सुना, निर्मला मुझे आज मालूम हुआ ऊनी बादलों में रहती है। अनाउंसर ऑडिटोरियम से लपक कर झुनझुना बजा देती है। कुछ लड़के हँसते शोर मचा रहे हैं। थका हुआ अफसर, मैं अफसर हूँ, लेकिन थक गया हूँ। जवानी में मैंने हज़ारों खोपड़े चटकाए हैं, अब सिर्फ़ उंगलियाँ चटकाता हूँ। कभी कभी मज़ाक भी चटका लेता हूँ। अंग्रेज़ी जानते हो? क्रिकह जोह क्रिकह पिन। लड़के हँसते हैं। थका हुआ अफसर, अच्छा अब एक पहेली बूझो। ताली बजाकर पटु लहजे में, कॉलेज के बच्चों, बूझो। क्या तुम ऐसी चिड़िया का नाम बता सकते हो जो उमड़ती निडर घटाओं के नीचे नाचती है, जिसके पर में आठ रंग होते हैं, पर जो कुत्ते की तरह भौंकती है? एक लड़का रुआंसा, नहीं। थका हुआ अफसर खुशी से तालियाँ पीटकर नाचने लगता है। तुम नहीं बता सकते, मैं जानता था तुम नहीं बता सकोगे। मोर मोर मोर, तुम नहीं जानते, मोर। एक लड़का कड़क कर, लेकिन मोर भौंकते कहाँ हैं? थका हुआ अफसर, यही तो भेद है, और नहीं, तुम न, तुम बूझ न लेते। और इसमें मज़ाक ही क्या था? अनाउंसर झुंझुना बजाती है, अब की वह हंसती नहीं है। परेशान रमणी जैसे भौंक कर, मुझे मालूम मैंने तुमसे शादी क्यों की, शादी की। रमणी हंस रही है, भयानक हँसी। अनाउंसर झुंझुना ज़ोर ज़ोर से बजाती है। रमणी की हँसी धीरे धीरे मधुर हो जाती है। अनाउंसर झुंझुना टिकाकर फिर ऑडिटोरियम में आकर बैठ जाती है। परेशान रमणी का स्वर और लहजा फ़ौरन बदलकर शायराना और डूबा डूबा सा हो जाता है। मेरी तरफ़ देखो, तुमने कभी मेरे बारे में यह नहीं सोचा कि मैं बादल से निकलकर आई हूँ या बादलों में रह सकती हूँ। तुम निर्मला ही के बारे में ये बातें सोच सकते हो। मशरूफ़ पति, मैं सोचता कहाँ हूँ, सुनता हूँ और देखता हूँ। मैं देखता हूँ, मैं सिर्फ़ देखता हूँ। मैं बहुत सी बातें देख लेता हूँ, बाद में मेरी कोशिश यह रहती है कि जो भी मैंने देखा है कोई भी खासकर तुम न देखो, और इसलिए जो मैं देख लेता हूँ उसे फ़ौरन तोड़ना चाहता हूँ। मैं तुमसे प्रेम जो करता हूँ। परेशान रमणी कहती है, क्यों, अगर मैं देख लूँगी तो क्या होगा? मशरूफ़ पति बड़ी सहूलियत से, नहीं, मैं चाहता हूँ कि तुम सिर्फ़ सुनो। तुम सुन लोगी तो मेरा अंत हो जाएगा, बिल्कुल इस तरह। रिक्शा की घंटी ज़ोर से बजती है। परेशान रमणी बिना डरे, क्यों तुम हमेशा इस तरह बात क्यों सोचा करते हो? मशरूफ़ पति कहता है, क्योंकि मैं इतना डरा हुआ हूँ। तुमने ठीक कहा, देखो मैं ये मैंने यह सुन लिया। पागल आया दूर से, बाबा जान बाबा मसालची बाबा, तुम खेलने बड़ी दूर चले जाते हो, तुमसे तुम्हारे स्वेटर में कीड़े लग रहे हैं। पागल आया की आवाज़ से चौंक पड़ता है। मशरूफ़ पति, नहीं, मुझे ज़रूर नाश करना चाहिए। मैं अपना डर दबा सकता हूँ, बहला सकता हूँ, भुला सकता हूँ, लेकिन मैं तो उसे उखाड़ फेंकना चाहता हूँ।
क्या मुसीबत है संसार में भय के नाश करने का मतलब है संसार का नाश करना। परेशान रमणी कहती हैं, लेकिन तुम भय पैदा ही क्यों करते हो? मालूम होता है तुम सिर्फ़ भय ही भय खाते हो, तुम मुझे कुछ बतलाते क्यों नहीं? मशरूपति कहता है हिकारत से हँसते हुए, तुम जानती हो भय छोड़ देने से क्या होगा? तब मैं कुछ मिटा नहीं सकता, नाश नहीं कर सकता। मुझे बराबर सृजन करना होगा, रुआंसा होकर कहता है, और तब हमारी आत्मा और शरीर के मंथन से जो निकलेगा वह हमें मार डालेगा, हमारा अंत कर देगा। तुम बूढ़ी हो जाओगे, जीवन क्रीड़ा नन्ही सी रतन जड़ी रिस्टवाज की तरह रुक जाएगी। रिक्शे की घंटी बजती है। परेशान रमणी फिर भी नहीं, मुझे नाश करना ही पड़ेगा, लड़ना ही पड़ेगा इस बेमसरफ, बेमानी और अनंत शुरुआत के खिलाफ। एक एक पत्ती, एक एक शब्द, एक एक पत्थर के खिलाफ। एक बार की ज़ोर की आवाज़ जैसे रिक्शा ढेर होने को होता है। अनाउंसर जल्दी से जाकर झुंझुना उठा लेती है, उसे बजाती भी है, लेकिन कोई असर नहीं होता। एक खासा गोलमाल हो जाता है। परेशान रमणी, मशरूफ पति, रिक्शे वाला सब एक साथ बोलते हैं। या बीच में पागल आया की भी आवाज़ भी मसालची बाबा पुकारती हुई दूर से सुनाई देती है। अनाउंसर गांग देती है, तब कहीं गोलमाल खत्म होता है। थका हुआ अफसर, मैं बेहद थका हुआ हूँ, मेरा रोम रोम चूर हो रहा है और आपने इसे गिरा दिया और फिर मारा। मैं सीटी बजाता हूँ, देखता हूँ उसे बजा सकता हूँ या नहीं। परेशान रमणी कहती है, यह देखता नहीं था और मैं हमेशा देखती हूँ, यह देखता नहीं था। मशरूफ पति कहते हैं, मैंने देखा और अपने जीवन संगिनी से बताया। मैंने उसे समझाया कि मेरे लिए मिटाना और नाश करना कितना ज़रूरी है। मैंने उसे कायल कर दिया कि बिना नाश किए बनाया जा ही नहीं सकता। अनाउंसर हंसती है और झुंझुना हिलाती है। थका हुआ अफसर कहता है, तुमने ज़रूर समझा दिया होगा और इस रिक्शे वाले का तुम नाश करना चाहते थे। तुमने क्या शब्द कहा था? मशरूफ पति कहता है, बदला हुआ स्वर कौन? हम नहीं, हम तुम हमको क्या समझते हो? हम क्या पागल हैं? यह आदमी देखता नहीं था, आगे देखकर नहीं गया, ठोकर लग गई, मैं नाश करता हूँ। रिक्शा वाला गाँव से, नहीं, हमको पीछे से ठोकर लगाई गई। मैंने रिक्शे के आईने में साफ देखा, शायद वह ठोकर अब तक आईने में दिखाई दे रही हो। थका हुआ अफसर, मैं सीटी बजाऊँगा, मैं अपनी बाकी ताकत सीटी बजाने में सर्फ कर दूँगा। परेशान रमणी, मशरूफ पति, नहीं रुको, सीटी नहीं बजाओ, हमारी तरफ देखो। परेशान रमणी कहती है, मैं कभी कुछ नहीं पैदा करती। मशरूफ पति, मैं हर वक्त सोते गाते देखता हूँ और रचता हूँ और कायम करता हूँ। परेशान रमणी, बात यह है कि हमारे पति बड़े मशरूफ रहते हैं। कभी कभी ये अपने दिमाग को आराम देने के लिए उटपटांग बातें करने लगते हैं, बिल्कुल पागल आया की तरह। बात टालने की कोशिश में, पागल आया को आपने देखा है? उसने दो सौ किताबें लिखी हैं। वह कहती है, वह देखती नहीं है, वह सिर्फ़ ढूंढती है। वह यकीन माने सिर्फ़ ढूंढती है, न जाने क्या और कहाँ। धीरे से, लेकिन मुझे डर है वह तुमको ही ढूंढ रही है। थका हुआ अफसर, मुझे इससे कोई मतलब नहीं, लेकिन आपने यह रिक्शा लिया, इस जाड़े पाले ओले में इसे दौड़ाया और फिर धीरे या लापरवाही से चलने पर ऊँची एड़ी से आपने इसे ठोकर मारी। यह गिर गया, शायद इसका एक पैर ही बेकार हो गया। यह रचना और नाश करना दोनों है। तुमने एक रिक्शे का नाश किया और तुमने सौ पैदा किए। मशरूपति, लेकिन मैंने ठोकर नहीं मारी। तुम यह कहोगे शायद। परेशान रमणी, मैंने मारी, यह देखता नहीं था। यह क्यों नहीं देखता? यह रोज़ नहाता क्यों नहीं? ओह है, यह बहुत गंदा है, घसा जाता है। मशरूपति, अब तुमने देखा, देखने और न देखने वाले में क्या फ़र्क है? बहुत धीरे, आओ हम इसकी सीटी का नाश कर डालें, इस अफसर का नाश कर डालें, जल्दी आओ आओ, सौदा कर लें, फिर मैं तुम्हें बादलों में रहने की इजाज़त दूँगा। मैं कभी संभालते हुए तुम्हारी रची हुई कोई चीज़ नाश नहीं करूँगा। ऐसा मसरूफ़ पति परेशान रमणी को कहता है। थका हुआ अफसर कहता है टोक कर, यह क्या घुसफुस कर रहे हो? आप जानती हैं कि एक कानून है जिसमें उन लोगों को सज़ा मिलती है जो जानवरों के साथ, खासकर सवारियों में जुतने वाले जानवरों के साथ बेरहमी करते हैं। सीटी बजाता है। परेशान रमणी गुस्से में कहती है, तुम क्या इस आदमी को जानवर बना दोगे? ये रिक्शे वाला कोई बैल है या घोड़ा? अनाउंसर झुंझुना बजा देती है। मशरूपति जोशीली स्पीच में, इसके खिलाफ लड़ूँगा, मैं आंदोलन करूँगा, मैं मुल्क मुल्कों में सुलह करूँगा और उन्हें तोड़ूँगा। मैं आलमगीर लड़ाइयाँ करूँगा, मैं कहर डालूँगा, देखो मैं क्या करता हूँ। मैं बड़ी बड़ी लाइब्रेरी में आग लगा दूँगा। मैं शहरों और पर्वतों को स्याही का बूंद की तरह नक्शे से पोंछ दूँगा। यह आदमी है, जानवर नहीं है। यह रिक्शे वाला अंधा कुआँ है। मेरी बीवी बादलों में रहती है, पागल आया हम सबको बचाएगी। पागल आया कहती है पागल जोश में, आहा मिल गया बाबा, जान बाबा, मसालची बाबा मिल गया। लेकिन तुम घर से बहुत दूर निकल आई। तुम्हारा सूटर पागल आया और मशरूम पति दोनों सुबकने लगते हैं जैसे वही दोनों मिल गए हों। मशरूम पति पागल आया परेशान रमणी। थका हुआ अफसर मर गया, रिक्शे वाले ने उसे मार डाला। अफसर मर गया, रिक्शे वाले ने उसे मार डाला। अफसर ने रिक्शे वाले को ठोकर लगाई, रिक्शे वाले ने अपने आईने से उसे मार डाला। यह जो सामने खड़ा है यह न थका हुआ है न अफसर है। थका हुआ अफसर जैसे वह एक बार की सब भूल गया हो। मेरे अंदर घनी थकावट बस गई है, जैसे डूब रहा हो।
जिस तरह एक अंधे कुएँ में छटपटाता सा मरी हुई सूखी बिल्ली, चमकीली वार्निश के टीन, किताबों के वरक गिर पड़ता है। पागल आया, रिक्शे वाले ने कितना अच्छा नाच किया। मेरी ख्वाहिश है कि हम उन्हें स्टेचू बनाएँ, उनका जाली ऑटोग्राफ बेचने के लिए कंपनियाँ खड़ी करें। लेकिन मसालची बाबा, तुम घर से कितनी दूर निकल आए हो और तुम्हारा सूटर कीड़ों ने खत्म कर दिया है, ऐसे पागल आया कहती है। एक आवाज़ आती है, हमारी सबसे ताज़ी ईजाद कांच के सूटर, इनको सिर्फ़ तांबे के कीड़े खा सकते हैं। कुछ रुक कर, हमारी इससे भी ताज़ी ईजाद तांबे के कीड़े, यह बुलाने से बोलते हैं और हँसते हैं। तांबे के कीड़े। रोशनी हो जाती है, अनाउंसर झुटलाती इठलाती हुई हंस रही है, झुंझुना वह कमरबंद में अटका लेती है। अनाउंसर, नहीं अभी खत्म कहाँ हुआ, अभी तो दो मिनट का एक नाच गाना और है। नहीं जाने इस गाने से अंत करने में नाटक लिखने वाले का क्या मतलब है। मेरी समझ से तो पूरे नाटक में ही कुछ हल नहीं होता। पूछे जाने पर नाटक लिखने वाला कुछ ऐसा कहेगा कि ज़िंदगी और नाटक का प्रॉब्लम शायद एक ही है, यानी लम्हे को मुकम्मल कर देना और विरोध और विद्रोह को एक स्वर करना और उसमें एक केंद्रीय महत्व यानी सेंट्रल सिग्निफिकेंस हासिल करके उसका दर्शकों पर एक फीका असर उपजाना कि वह उसकी उनकी बुद्धि, विचार और नज़र उकसाए। लेकिन यह सब बेबात की बातें हैं, सब न्यूरोटिक इसी तरह की बातें करते हैं। मेरी समझ में इस नाटक का लेखक न्यूरोटिक है। हमें जो रुचता नहीं, जो हमारे विचारों में सांचे में अटता नहीं, उसे हम न्यूरोटिस न्यूरोसिस नहीं कहें तो क्या कहें। इस पूरे नाटक में कोई मतलब नहीं, वह हमें खामखा भ्रम में डाल रहा है। झुंझुना निकाल कर बजाती है और शरमाई हँसी हंसती है। स्क्रीन के पीछे से रिक्शे वाला जो जो पैर में घुंघरू बांधे हैं, दर्शकों को जोकरों की तरह हंसाने की कोशिश कर रहा है। सर्कस के जोकरों की तरह न उपस्थित किया जाए, औरों के खड़े हो जाने पर वह आगे आकर अपना गाना और नाच शुरू कर देता है। गाना किसी भी भद्दी लय में गाया जा सकता है और नाच उछल कूद से ज़्यादा कुछ नहीं। रिक्शे वाला का गीत, बीवी बोले नाही बोले नाही, कुंडा खोले नाही, हमसे बोले नाही। सुरीली लय में उमड़ रही बरसात रे लहरे में बीवी बोले नाही बोले नाही बोले नाही बोले नहीं, बीवी बोले नहीं। अनाउंसर लाल सिंदूर होकर हँसी से लोट-पोट हो जाती है और बड़ी भली मालूम हो रही है। इस प्रकार से तांबे के कीड़े एकांकी हमने आज पूर्ण कर लिया है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।